नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Pharma Affairs पे। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपने Pharmacy फील्ड से निकल के आ रही है। Pharmacy शिक्षा को मजबूत करने की दिशा में सरकार की बड़ी पहल, राष्ट्रीय Pharmacy आयोग विधेयक 2023 लाएगी सरकार। ये न्यूज़ दैनिक जागरण की है। 21 नवंबर 2023 को ये न्यूज़ पब्लिश की गई है और ये बाकी मीडिया आउटलेट ने भी इस न्यूज़ को कवर किया है। चलिए इस मेन न्यूज़ का हाईलाइट क्या है वो जानते हैं हम लोग। जो भारतीय Pharmacy परिषद की जगह राष्ट्रीय Pharmacy आयोग बनाने का है प्रस्ताव, यानी कि जो प्रेजेंट में हम लोग की जो PCI है, Pharmacy Council Of India को भंग कर दिया जाएगा और उसकी जगह राष्ट्रीय Pharmacy आयोग यानी कि नेशनल Pharmacy कमीशन बनाने का इस विधेयक में प्रस्ताव लाया गया है। इसका उद्देश्य सभी नागरिकों के लिए Pharmacy सेवाओं को सुलभ बनाना है। Pharmacy शिक्षा प्रणाली को मजबूत करने की दिशा में केंद्र सरकार Pharmacy आयोग विधेयक 2023 ला रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने इस विधेयक का मसौदा भी जारी कर दिया है। प्रस्ताव विधेयक का उद्देश्य Pharmacy अधिनियम 1948 और मौजूदा Pharmacy Council Of India को राष्ट्रीय Pharmacy आयोग में बदलना है। क्या उद्देश्य रहेगा कि विधेयक का उद्देश्य सस्ती उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा तक पहुंच में सुधार करके देश भर में Pharmacy पेशेवरों की उपलब्धता सुनिश्चित करके Pharmacy शिक्षा को बढ़ाना है। इसका उद्देश्य सभी नागरिकों के लिए Pharmacy सेवाओं को सुलभ बनाकर समान स्वास्थ्य देखभाल को बढ़ावा देना है। विधेयक पेशेवरों को अपने काम में नवीनतम शोध की एकीकृत करने, अनुसंधान में योगदान देने और उच्च नैतिक मानकों को बनाए रखने की प्रोत्साहित करना करता है। ये Pharmacy संस्थाओं में नियमित पारदर्शी मूल्यांकन, राष्ट्रीय Pharmacy रजिस्टर के रख रखाव और उभरती जागरूकताओं के अनुकूल सरल बनाने का प्रस्ताव करता है। Pharmacy आचार और पंजीकरण के पास एक राष्ट्रीय Pharmacy रजिस्टर होती होगी, जिसमें पारदर्शिता के लिए पेशेवरों का विवरण रखा जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने आम जनता से मांगी है राय। विधेयक में एक आयोग गठित करने का प्रस्ताव है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में होगा। Pharmacy अधिनियम 1948 के तहत मौजूदा Pharmacy Council Of India को भंग कर दिया जाएगा और Pharmacy शिक्षा जो स्थिर बनी हुई है उसको पुनर्जीवित करके और इसके मानकों को ऊपर उठाने की उम्मीद है। मंत्रालय ने विधेयक के मसौदे को 14 नवंबर को अपनी वेबसाइट पर डाला है और इस पर जनता की राय मांगी है। विधेयक पर अपनी राय, सुझाव और आपत्ति ईमेल के माध्यम से भेजा जा सकता है। अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में अगर इस न्यूज़ को बताऊं, इस न्यूज़ का मतलब क्या है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो प्रेजेंट में हमारा जो Pharmacy Council Of India है, इसको ये हमारी क्या है, the pharmacy act the pharmacy act 1948 के तहत इसको गठित किया गया है। इसका क्या काम है कि जो भी हमारा Pharmacy फील्ड से pharmacy education, regulation, even registration of pharmacist और सेंट्रल रजिस्टर्ड, ये सब का जो मेंटेनेंस काम है ये हमारा PCI ही टोटल कंट्रोल करता है, Pharmacy Council Of India. तो इसी Pharmacy Council Of India को हम हमारा अभी इस विधेयक में ये प्रस्ताव रखा गया है कि इसको नेशनल Pharmacy कमीशन से इसको रिप्लेस कर दिया जाएगा, जिसका कि मुख्यालय नई दिल्ली में ही होगा। तो देखिए, अभी तो ये प्रस्ताव भेजा गया है, विधेयक है विधेयक है, ये भी अभी बिल गया है, तो इस पर सजेशन सुझाव जो भी होगा, चेंजेस होगा, इसके बारे में अपडेट देते रहूँगा। और ये जल्द ही कानून का रूप ले सकता है और जिस दिन ये अगर ये हमारे संसद से पास हो गया तो उस दिन हमारे Pharmacy फील्ड में बहुत ही बड़ा रिवोल्यूशन आ जाएगा, क्योंकि बहुत से नियम चेंज होगा और हमारे ऊपर भी इसका सीधे असर देखने को मिलेगा। तो ऐसी अधिक जानकारी पाने के लिए आप सभी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।